दिल पर हाथ रख करके सोचिएगा कि ritu jaiswal आएगी तो जंगल राज आएगा या anand mohan आएगा तो जंगल राज आएगा।
ये हमें फुर्सत कहाँ है, कौन हमको गाली दे रहा है, कौन हमको हमारा स्तुति कर रहा है। हमारा तो एक ही लक्ष्य है कि मोदी जी को प्रधानमंत्री बनाना। सब कुछ कर सकते हो, लेकिन आज के समय में यही कहूँगी कि lovely anand बनना बहुत मुश्किल काम है।
ये लड़ाई राणा रंजीत की नहीं है, ये लड़ाई एमआईएम की नहीं है, ये लड़ाई अकलियत की है। जिस तरीके से सबसे ताकतवर कौम।
नमस्कार, आप देख रहे हैं darsh news. मैं हूं आपके साथ रितेश शर्मा। माफिया छवि वाले anand mohan Singh 27 अप्रैल 2023 को जेल से रिहा हुए थे। वो आईएएस अधिकारी और गोपालगंज के जिलाधिकारी जी कृष्णैया की हत्या के दोष में आजीवन कारावास की सजा काट रहे थे। उनकी रिहाई नीतीश कुमार सरकार की ओर से जेल मैनुअल में किए गए बदलाव के बाद संभव हुआ। जेल से रिहा होने के बाद anand mohan Singh राजनीति में सक्रिय हो गए थे। वो जदयू के समर्थन में नजर आने लगे। जब लोकसभा चुनाव की घोषणा हुई तो जदयू ने उनकी पत्नी lovely anand को Sheohar से उम्मीदवार बना दिया। वहां उनका मुकाबला rjd की ritu jaiswal से। Sheohar में 25 मई को मतदान होना है। बीजेपी की ये परंपरागत सीट रही है। साल 2019 के लोकसभा चुनाव में Sheohar से बीजेपी की रमा देवी ने यहां से जीत दर्ज की थी। वो 2009 से Sheohar से जीत रही थी। इस बार समझौते के तहत बीजेपी ने अपनी सीट जदयू को दे दी है। Sheohar में रमा देवी को एंटी इनकम्बेंसी का सामना करना पड़ रहा था। Sheohar सीट को बनिया बहुल माना जाता है। अनुमान के मुताबिक Sheohar में करीब एक चौथाई बनिया समुदाय के हैं। इसे ध्यान में रखते हुए rjd ने Sheohar से बनिया समुदाय की ritu jaiswal को उम्मीदवार बनाया है। anand mohan और lovely anand वाम दलों को छोड़कर अब तक करीब सभी दलों में रह चुके हैं। Sheohar में lovely anand को बाहरी उम्मीदवार होने के आरोपों का सामना करना पड़ रहा है। इसके जवाब में वो मतदाताओं को ये समझाने की कोशिश कर रही हैं कि anand mohan ने Sheohar से उन्नीस सौ छियानवे और अंठानवे का लोकसभा का चुनाव जीता था। lovely anand ने Sheohar से 2009 और 2014 का लोकसभा चुनाव भी लड़ा था, लेकिन उन्हें जीत नसीब नहीं हुई। वहीं 2004 में उनके पति anand mohan ने भी Sheohar से चुनाव लड़ा था, उन्हें भी हार का सामना करना पड़ा था। lovely anand उन्नीस सौ चौरानवे में वैशाली से लोकसभा के लिए चुनी गई थी। उनके बेटे चेतन आनंद 2020 में Sheohar विधानसभा सीट से rjd के टिकट पर जीते हैं। और एक खास जानकारी है कि Sheohar में दो बार lovely anand हार भी चुकी हैं। साल 2014 के चुनाव में lovely anand ने समाजवादी पार्टी के टिकट पर चुनाव लड़ा था। वो छियालीस हजार आठ वोट पाकर चौथे स्थान पर रही थी। वहीं 2009 का चुनाव उन्होंने कांग्रेस के टिकट पर लड़ा, वो इक्यासी हजार चार सौ उनहत्तर वोट पाने में कामयाब हुई थी। उनके पति anand mohan ने 2004 में Sheohar से अपनी पार्टी बिहार पीपुल्स पार्टी के टिकट पर किस्मत आजमाई थी, लेकिन चौरासी हजार चार सौ अट्ठारह वोट के साथ उन्हें तीसरे स्थान से ही संतोष करना पड़ा था। अगर पिछले चार चुनाव की बात करें तो Sheohar में दूसरे स्थान पर मुस्लिम उम्मीदवार रहे हैं। साल 2004 में बीजेपी के टिकट पर मैदान में उतरे मोहम्मद अनवरुल हक दो लाख उनतीस हजार तीन सौ साठ वोट पाकर तीसरे स्थान पर रहे थे। वहीं उस चुनाव में rjd ने सीताराम सिंह को मैदान में उतारा था, वो चुनाव जीतने में सफल रहे थे। वहीं 2009 के चुनाव में मोहम्मद अनवरुल हक बसपा के टिकट पर चुनावी मैदान में उतरे, लेकिन इस बार भी उन्हें एक लाख सात हजार आठ सौ पंद्रह वोटों के साथ दूसरे स्थान से ही संतोष करना पड़ा। उन्हें बीजेपी की रमा देवी ने हराया। साल 2014 के चुनाव में rjd ने मोहम्मद अनवरुल हक को उम्मीदवार बनाया, लेकिन इस बार भी उन्हें दो लाख छत्तीस हजार दो सौ सड़सठ वोटों के साथ दूसरे स्थान से संतोष करना पड़ा था। साल 2019 के चुनाव में rjd ने अपना उम्मीदवार बदल दिया। उसने सैयद फैसल अली को उम्मीदवार बनाया, लेकिन उन्हें दो लाख अड़सठ हजार तीन सौ अट्ठारह वोटों के साथ दूसरे स्थान से ही संतोष करना पड़ा था। क्या rjd की जीत दिला पाएंगी हिन्दू उम्मीदवार? इन चार चुनावों से सबक लेते हुए rjd ने इस बार Sheohar में हिन्दू उम्मीदवार को उतारा है। मुसलमान उम्मीदवार होने की वजह से वोटों का ध्रुवीकरण हो जा रहा था, इसका फायदा बीजेपी को मिल रहा था। rjd ने जब 2004 में सीट जीती थी तो उसका उम्मीदवार हिन्दू था। इसी को ध्यान में रखते हुए rjd ने Sheohar में हिन्दू उम्मीदवार दिया है। उसे उम्मीद है कि मुसलमान यादव के अलावा उसे वैश्य मतदाताओं का भी समर्थन मिलेगा। rjd ने इस बार माई और बाप का फॉर्मूला दिया है। माई मतलब मुसलमान यादव और बाप का मतलब बहुजन अगड़ा, आधी आबादी और पुअर है। वैसे अगर देखें तो Sheohar के दोनों प्रमुख उम्मीदवार बाहरी ही हैं। lovely anand सहरसा की रहने वाली हैं, वहीं rjd उम्मीदवार ritu jaiswal Sheohar के पड़ोसी जिले सीतामढ़ी की रहने वाली हैं। ये खास बात यह है कि सीतामढ़ी जिले की दो विधानसभा सीटें बेलसंड और रीगा Sheohar लोकसभा सीट के तहत आती हैं। इसी आधार पर ritu jaiswal खुद को बाहरी नहीं मानती हैं। रितु सीतामढ़ी जिले के सिंहवाहिनी पंचायत की मुखिया रह चुकी हैं। rjd ने उन्हें 2020 के विधानसभा चुनाव में सीतामढ़ी की परिहार विधानसभा सीट से टिकट दिया था, लेकिन वो मात्र डेढ़ हजार के अंतर से ये चुनाव हार गई थी। अब इस कहानी में भी ट्विस्ट आ गया है, यानी Sheohar में एआईएमआईएम के उम्मीदवार जो है वो टेंशन बढ़ा रहे हैं ritu jaiswal की।
Sheohar की लड़ाई यहीं पर खत्म नहीं होती है। Sheohar में असदुद्दीन ओवैसी की पार्टी एआईएमआईएम ने एक हिंदू को उम्मीदवार बनाया है। एआईएमआईएम के उम्मीदवार राणा रंजीत सिंह राजपूत जाति के हैं। वो सिर पर टोपी और माथे पर टीका लगाकर नामांकन दाखिल करने पहुंचे थे। रंजीत सिंह के भाई रणधीर सिंह Sheohar में ही आने वाली मधुबन विधानसभा सीट से बीजेपी के विधायक हैं। ऐसे में एआईएमआईएम का उम्मीदवार जदयू और rjd दोनों के लिए परेशानी का सबब बन सकता है। Sheohar में राजपूत वोट करीब 2 लाख है। एआईएमआईएम उम्मीदवार उसमें सेंधमारी कर सकता है। वहीं इस सीट पर मुस्लिम उम्मीदवार हमेशा दूसरे नंबर पर रहा है। ऐसे में अगर एआईएमआईएम मुस्लिम वोटों में बंटवारा करने में सफल रहती है तो उसका खामियाजा rjd को उठाना पड़ सकता है। Sheohar लोकसभा सीट 3 जिलों में फैली है। इसमें पूर्वी चंपारण की मधुबन, चिरैया और ढाका विधानसभा सीट आती है। वहीं Sheohar की एकमात्र सीट Sheohar है। वहीं सीतामढ़ी की रीगा और बेलसंड विधानसभा सीट Sheohar में आती है। इनमें से 4 पर बीजेपी और 2 पर rjd का कब्जा है, लेकिन rjd के चेतन आनंद बागी हो चुके हैं। अब ये 4 जून को पता चल जाएगा कि Sheohar की जनता का वोट lovely anand को मिलता है या ritu jaiswal को। फिलहाल इस खबर में इतना ही है। आपका क्या कहना है इस वीडियो पर, ये सब हमें कमेंट सेक्शन में जाकर के जरूर बताएं और हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। धन्यवाद।